है पढ़ेंगे सेकिंड यह सिंटेक्स इंग्लिश प्रोस से एक फ्री ऑफ दा सिलवर बॉक्स बाय जॉन गैल्स वर्दी। पहले हम इनका इंट्रोड़क्शन पढ़ते हैं जॉन गैल्स वर्दी इज फैमस नॉविलिस एंड प्ले राइट ये एक फैमस नॉविलिस भी है और प्ले राइट भी है ड्रामटिस भी है खास तोर से वो प्रफेशनल वेल पुलू किलास को केटिसाइज करते हैं अमीर लोगों पे हाला कि उनका तालुक भी एक प्रफेशनल वेल पुलू किलास से था लाइक औल दर राइटर्स ऑफ दर टाइम जॉळेस वर्दी इस आ ङैंड गण्ल्स वर्दि ऑसटार हैं कि वीज इंड ब responsibility पीड़ प्ले हे तल्क प्ले है इसमें तल्क सच्चाई है मौशरे की दोगली सुसाइटी के कुछ खामिया उन्होंने बताई है तो धर्यू थ्यूज गिल्ड स्वर्दी उन्होंने जो करेक्टर यूज किया है क्रिटीसिजम करने के लिए बिटिस सुसाइटी को उस करेक्टर का नाम है जैम जम जौन्स और उस में वो यह बताते हैं किस तरह से अमीरों को favor की जाती है British law में कानून में उनके साथ जो नर्मी अमीरों के साथ और गरीबों के साथ किस तरह treat किया जाता है जैसे के Oliver Goldiswit ने कहा law grins the poor कानून गरीब को जो हो peace देता है and rich man rule the law और अमीर आदमी जो कानून को चलाता है अब इसकी summary हम पढ़ते हैं इस play की act free of the silver box की Mr. Bartwick was a member of the British Parliament एक Mr. Bartwick थे जो के rich man थे, influential man थे, powerful man थे, British Parliament के member थे वो he posed himself as a social reformer who seemed to have great sympathy and compassion for the poor and downtrodden people वो अपने आपको ये समझते थे कि यानि गरीबों का champion, democracy का champion अपने आपको समझते थे और अपने आपको leader समझते थे, हम दर्स समझते थे गरीबों का हाला कि वो ऐसे नहीं थे In a drunken state, his dissolute son, Jack Bartwick stole a lady's purse नशे की हालत में एक रात, उनका बेटा, जिसका नाम Jack Bartwick था उसने एक ladies का पर्स चुरा लिया था He returned home very late at night और उस रात वो काफी देर से आया था James Jones, a poor and jobless person happened to pass near the house of Mr. Bartwick जिस शक्स का नाम James Jones है, वो एक गरीब आदमी था, jobless person था वो उस रास्ते से गुजरता उसके घर के पास से, मिसे बात विक के घर के पास से अच्छा मुक्तसर ये बता दू के इनी के घर में इस शक्स की James Jones की wife James Jones काम किया करती थी, मुलाजमा थी, तो ये उनके घर के पास से गुजरता है, he helped Jack in unlocking the door of his house, फिर वो मदद करता है Jack की उसका घर का दरवादा खुलने में, क्योंकि वो नशे की आलत में उसे चावी से लॉख नहीं खुल रहा होता, as Jack had nothing to give him, so he invited him to have a drink, अब Jack के पास उसकी महमान नवादी के लिए कुछ नहीं होता है, उस गरीब आदमी की, तो वो उसको offer करता है के, विस्की offer करता है शराब पीने के लिए, और वो जो गरीब आदमी है, जेम जोन्स वो नशा नहीं करता है, शराब नहीं पीता लेकिन उस दिन उस रात वो पी लेता है और वो बहग जाता है, भटक जाता है, जेम जोन्स इंटर दा हाउस with Jack, he drank विस्की excessively and under the influence of विस्की he stole a silver cigarette box and the same purse, और वो नशे की हालत में जब वो गरीब आदमी विस्की पी लेता है और पेट उसका खाली होता है उसके सर पे चड़ जाती है और वो भूल जाता है कि घलती से बेसिकली इसमें लिखा है कि उसे चोरी की चोरी नहीं करता हूँ घलती से वो सिल्वर बॉक्स अपनी जेव में रगलेता है मधूशी के आलम में इस टॉलन वाइच और जो एक पर्स होता है जो जैक ने चुराया होता है एक औरत से जैक कौन है पार्लिमेंट के मेंबर का मिस्टर बाटिव का बेटा है उसने भी पर्स चुराया है और इसने भी सिल्वर बॉक्स चुरा लिया गरीब अब सुबह के टाइम जो मिसर मार्लो है जो बटला ने खान सामा आए मिसर भार्टविक के घर में मुलाजिम है वो यह देखते हैं कि बॉक्स मिसिंग है जो जो लॉस्ट सिल्वर बॉक्स है वो बताते हैं मिसर भार्टविक को के मुलाजिम बताता है कि खायब है तो वो पुलिस स्टेशन भेज़ते हों को लॉच करने के लिए रिपोर्ट पुलिस एक्टिट प्रॉंट ली एन अरेस्टेशन जो लॉंग विदिस इनॉस्ट वाइफ वाइफ वॉइट एधा चार विमन इदा हाउस ऑफ निसर भार्टविक तो पुलिस आन्य हम हर्कत में है और मिस्स sub one को गिरफतार गती या और उसकी वाइट को भी गिरफतार गति चूर उन जोटें गर में इनोसेंट हैं दोनों हस्बेन वाइफ इनोसेंट हैं और उसकी वाइफ का कुछ लेना देना नहीं है उसे भी गिरफतार कर लेती हैं उनके बच्चे भी होते हैं छोटे-छोटे जॉन्स बिकेम वाइलेंट डिसेस्टिट दपुलिस वैंदे अरेस्टिड इस वाइफ वू डिडिन वू डिनोट कमिट एनी क्राइम जो है जो है जब पुलिस आती है पुलिस के हाथ भी उढ़ा देते हैं कि मेरी वाइफ को हाथ मत लगाओ मत लेके जाओ मत गिरफतार करो जब यह कहते हैं पुलिस का अध़ उड़ाते तो पुलिस उनको भी पगड़के ले जाती हों कि वाइफ को ले जाते हैं एक ओर क्राइम बन जाता है दप पुलिस टूक हर इंटू कस्टेडी विकेस देस सस्पेक्टिड एट शी माइट है इस्टोलन दसिल्वर वॉक्स औ और हेल्प हर हस्बेंड इन एंटिंग थाउस ऑफिसपार्विक मिस्स जॉन्स को यानि जो पूर विमन है उसको इसलिए गिरफ्सार करती है पुलिस के क्योंकि यह मुलाजमा थी मिस्सपार्विक के घर में पार्लिमेंटेरियन के घर में मुलाजमा थी शायद इनोंने फ्री चिल रहा है अब जब यह एःदाम लगा थो जोंने अपना घर खाली करना पड़ा हरो पने बच्चों समीथ यह सारे मामलात उनकी जॉप भी गई है घर भी खाली करना पड़ा यह सारे मामलात उनके साथ हुए माशी मामलात तूर गैस अप्रॉल्ब्लमस में और को लाया गया और कोड में पेशिया गया कि उसने पुलिस के उपर भी हमला किया है अटेक किया है कि ही वाज सेंटेंस टू वन मंच इंप्रिजन विद हाट लेवर उसको जो है सेंटेंस हुई सदा हुई मिसर जो गरीब आदमी था हाट लेवर की ही प्रोटेस्टेड अगेंस इस इंजस्टिस उसने प्रोटेस्ट किया कि यह मेरे साथ इंजस्टिस वह ना इंसाफ हुई फोर जैग वो कमिटेट टी आइडेंटिकल क्राइम उसे कोई सदा नहीं हुई जज भी मिला वा था ही सेज तू मेजिस्टेट उसने मेजिस्टेट से कहा कॉल दिस जस्टिस क्या इसको जस्टिस कहोगे वड़ बाउट हिम इसके बारे में क्या कहोगे वो भी नशे में था ही तुक तपर्स उसमें उरत का पर्स चोरी किया बट इस मेमरी गट हिम अफ जस्टिस मनी गट हिम अफ जस्टिस ये इसका पैसा था जो इसको इसको इंसाफ दिया उसको और मुझे सदा हुई मिस्स जॉन्स वाज़ाइड फोर स्टीलिंग असिल्वर बॉक्स एंड हैंपिंग हर हस्बें इन अप्टैनिंग एक्सिस तु दू आउज़ वार्ट भी तो मिस्स जॉन पर भी यही इल्जामत है कि उन्होंने अपने हस्बेंट को सिल्वर बॉक्स चोरी करने में मदद फ प्राइल शी लुक अट मिस्स बार्ट विक विदा साइलें प्री इंप्लाइमेंट पट ही मैड़ जेस्टर उप्यूसल एंड हरी डाउट अप्ट आउट आउट अखिर माशुमान अंदाज में मिस्स बार्ट विक की तरफ देखा जो पार्लिमेंटरियां ते जिनके घर म मिलाजबा थी लेकिन उन्होंने ऐसे रिफ्यूजल वाले जेस्टर शो की और वो चले गए वहां से इसका कंप्लूजन यह है कि दा ड्रामाटिस्ट कंप्लूट्स तैट इस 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 दा पूर पीपल वो अल्वेस सफर एंड पास्ट थू मेंटल पीडिकल टॉर्चर एंड तो मिसल जो जो जॉन्स गैल्स वर्दी जिन्होंने यह एक फ्री ऑफ दा सिल्वर बॉक्स से जो हम पढ़ रहे हैं उन्होंने यह मैसीज दिया लिखा है कि हर हाल में गरीब आदी को सफर करना पड़ता है अमीर और गरीब और छोटे बड़े के लिए अलग अलग कानू मे उनकी सोसाइटी में महाशरे में और आफिरकार गरीब के उपर ही सारी बुराई आदी है अमीर जो है हर चीज़ से बरियुजिमा होता है वाइल दी ऑप्यूलेंट में यूज अप ये रिसोर्सेज और इंज्वाइ अट्रबल प्री लाइफ एवन आफ्टर कमिटिंग देमोस अभॉरेंट क्राइंट और जो पावरफुल इंफ्रेंशल पैसे वाले लोग हैं वो घलत काम करते हैं वो भी चोरी करते हैं वो भी कोई वराईयां उनके अंदर होती हैं लेकिन वो इन तमाम चीजों से बरीजिमा होते हैं अजाद होते हैं उन्हें कोई बगड़ने वाला नहीं होता है थैंक्यू फो वाचिंग